जय श्री कृष्णा। एक प्रश्न दिमाग में बनता है कि हम जब शिव जी की पूजा करते हैं और चावल अर्पित करना चाहते हैं तो ऐसी स्थिति में चावल कितने चढ़ाए ताकि हमें सुख, समृद्धि, धन आदि की प्राप्ति हो, भगवान शिव भोलेनाथ प्रसन्न हो। मैं आपको यहाँ पर जानकारी देना पसंद करूँगा कि अब तक यदि हमने यह साधन नहीं अपनाया है, यह तरीका, यह उपाय नहीं अपनाया है, तो इसे आप अवश्य अपनाएं और पूजा का एक भाग बनाएं। तो जब आप शिव जी की पूजा करते हैं, जलाभिषेक करते हैं, चाहे वो दुग्ध के साथ करे, गन्ने के रस के साथ करे या अन्य किसी तरीके से, आप यदि पांच दाने चावल के नियमित रूप से शिव जी की पूजा में भगवान शिव को अर्पित करते हैं तो ये पक्की बात है कि आपको भगवान शिव प्रसन्न होकर सुख, समृद्धि और धन प्राप्ति का लाभ देंगे। आपके घर में सुख समृद्धि आएगी और धन की कोई कमी नहीं रहेगी। परंतु मेरी जैसी आदत है, मैं उससे मजबूर हूँ कि ऐसा सोचकर कि केवल पांच दाने चावल के चढ़ाने से सुख समृद्धि और धन प्राप्त हो जाएगा और हम पुरुषार्थ करना छोड़ दे, हम अपनी प्रकृति जो क्रोध वाली है वो नहीं छोड़े, तो फिर तो भैया देखो ऐसा है कि पांच दाने चढ़ाओ या ज़्यादा, भगवान प्रसन्न नहीं होंगे। विनम्र तो आपको रहना ही पड़ेगा और विश्वास आपको करना ही पड़ेगा कि मैंने जो पूजा की है भगवान शिव की, उसका लाभ मुझे अवश्य मिलेगा। सारांश में नियमित रूप से आपको पांच दाने चावल के भगवान शिव को अर्पित करना चाहिए ताकि सुख, समृद्धि और धन की प्राप्ति आपको हो सके। जय श्री कृष्ण।